हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में SSC CHSL 13 AUGUST 2021 के प्रथम पाली के जीएस के क्वेश्चन। अगर आपका एग्जाम प्रथम पाली में हो चुका है तो अपने सारे क्वेश्चन एक बार मैच कर लीजिए। अगर आपका एग्जाम आने वाले पालियों में है या आने वाले दिनों में है आगे, तो इन सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा। हो सकता है आपके अभी एग्जाम में यही क्वेश्चन रिपीट हो जाए या तो फिर इसी प्रकार के और भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएँ, तो आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा, एक एनालिसिस आपको हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट की इकाई क्या होती है? तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए होंगे, वहाँ पर सही ऑप्शन होगा ऊर्जा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू, थाईलैंड का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर होगा थाई बॉक्सिंग। ठीक है, थाईलैंड का राष्ट्रीय खेल क्या है? Thai boxing. Question number three, इनमें से कौन सा किडनी का भाग है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा नेफ्रॉन। ठीक है दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे प्रथम पाली में फिजिक्स के बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो एक बार आप लोग फिजिक्स अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि प्रथम पाली में पूछे गए थे तो आने वाले दोनों पालियों में भी फिजिक्स के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया था, किताब उल हिंद। ठीक है, किताब उल हिंद पुस्तक के लेखक का क्या नाम है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा अल बरूनी। ठीक है, अल बरूनी ने इसकी रचना ग्यारहवीं शताब्दी में की थी। यहाँ पर आपको हम एक्स्ट्रा इफेक्ट बता देते हैं, जिससे आने वाले एग्जाम में अगर पूछा जाए तो आपको पता रहे। ठीक है, किताब उल हिंद की पुस्तक की लेखक कौन है? अल बरूनी, और इसकी रचना कब की गई थी? ग्यारहवीं शताब्दी में। क्वेश्चन नंबर फाइव, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? पंद्रह मार्च 1950 को, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी थे। ठीक है, यहाँ देखिए योजना आयोग से पूछा गया है क्वेश्चन, तो आने वाले एग्जाम में इसी प्रकार के और भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इस टॉपिक से भी आप और अच्छे से पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में श्री गणेशी लाल जी को कहाँ का नया राज्यपाल बनाया गया है? तो राइट आंसर होगा उड़ीसा। ठीक है, श्री गणेशी लाल जी को कहाँ का राज्यपाल बनाया गया है? उड़ीसा। ठीक है, देखिए बिल्कुल करंट से पूछा गया है, आप लोग पिछले दो साल के करंट पढ़ लीजिएगा। ठीक है, वहां से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं 2020-19 तक। Question number seven, Hindustan Socialist Republican Association की स्थापना कब हुई थी? सन 1928 में। ठीक है, question number eight, very very easy question, AB de Villiers IPL में किस टीम से खेलते हैं? तो फ्रेंड्स आपको बताना चाहेंगे AB de Villiers Royal Challengers Bengaluru से खेलते हैं और एबी डिविलियर्स साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, मोरारजी देसाई के बाद भारत के प्रधानमंत्री कौन बने थे? चौधरी चरण सिंह। ठीक है फ्रेंड्स, ये सभी क्वेश्चन आपके 13 अगस्त को प्रथम पाली में, ठीक है, 13 अगस्त को FIRST SHIFT में पूछे जा चुके हैं। और आपको जैसे भी और शिफ्ट के क्वेश्चन हमें मिलेंगे आपको बताते रहेंगे, आप लोग देखते रहिएगा। हम आपके लिए हमेशा इस प्रकार के 24 तारीख तक के जितने भी एग्जाम होंगे सभी आपको एक एक पाली के क्वेश्चंस बताएंगे। तो पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस प्रकार के और भी वीडियोस देखने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 10 देख लेते हैं। संवेग की इकाई क्या होती है? किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, संवेग की इकाई देख लीजिएगा आप लोग, इकाई से संबंधित और भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, इंटरनेट स्पीड बढ़ाने के लिए भारत सरकार द्वारा 2020 में कौन सी योजना चलाई गई थी? प्रधानमंत्री वाणी योजना। ठीक है, प्रधानमंत्री वाणी योजना चलाई गई थी इंटरनेट स्पीड बढ़ाने के लिए। कब चलाई गई थी? 2020 में। क्वेश्चन नंबर 12, संवहन क्या है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन में दिया हुआ था फ्लो ऑफ हीट। ठीक है, हिंदी इसको इंग्लिश में लिख देते हैं फ्लो ऑफ हीट। ठीक है, फ्लो ऑफ हीट, ऊष्मा के प्रवाह को संवहन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 13, पिंच ब्लेड किससे संबंधित है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा यूरेनियम। ठीक है दोस्तों, अगर आप इन सभी पीडीएफ को फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आपको फ्री में पीडीएफ मिल जाएगी। और वीडियो को पूरा देखा करिए आप लोग, काफ़ी मेहनत से बनाई जाती है वीडियो। ये सभी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर आप मिस करेंगे, हमारा काम है आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन प्रोवाइड करना, आपका काम है उसे देखना और उसको याद करना। तो आप अपना काम पूरा किया करिए। क्वेश्चन नंबर 14, द्रव्य का ताप बढ़ने पर पृष्ठ तनाव क्या होता है फ्रेंड्स? घटता है। ठीक है, द्रव्य का ताप जब बढ़ता है तो पृष्ठ का तनाव घटने लगता है। सिरका निर्माण में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? एसिटिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है सिरका निर्माण में। दोस्तों वैसे अगर देखा जाए पेपर जीएस का तो बहुत इजी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अगर आपने थोड़ी सी भी तैयारी की हो तो आप सारे क्वेश्चंस आसानी से कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देख लेते हैं 16, कौन सा शिलालेख प्रयाग प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है? इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कौन सा शिलालेख प्रयाग प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है? इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख।
क्वेश्चन नंबर 17, हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने वनडे क्रिकेट में लगातार 20वीं जीत दर्ज की है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम ने लगातार वनडे क्रिकेट में 20वीं जीत दर्ज की है। ठीक है, सो फ्रेंड्स ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपकी पहली पाली में पूछे गए थे। और जैसे भी हमें और भी क्वेश्चन शाम तक मिलेंगे आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, आप लोग देख लीजिएगा। अभी आपका दूसरी शिफ्ट का और तीसरी शिफ्ट का क्वेश्चन बचा हुआ है। जैसे एक क्वेश्चन हमको मिलते रहेंगे स्टूडेंट से, हम आपको प्राप्त कराते रहेंगे फटाफट, आप लोग देखते रहिएगा। अगर आपका एग्जाम आने वाले पालियों में, आने वाले दिनों में है, तो ऐसी और भी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। आपका कोई प्रश्न है, हमसे कुछ पूछना चाहते हैं, आप हमें कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। सभी के कमेंट का रिप्लाई किया जाता है। तो फ्रेंड्स एक बार इन सभी क्वेश्चंस को फिर से देख लीजिएगा, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन हो सकता है फिर से रिपीट हो जाए आपके एग्जाम में, या तो फिर हो सकता है इसी प्रकार के और भी क्वेश्चन पूछे जाएं। तो आप लोग एक बार नृत्य हो गया, ठीक है, नृत्य से संबंधित, लोक नृत्य से संबंधित, और आपका ये पुस्तक से संबंधित हो गया, रचनाएं हो गया, तो ये सब आप लोग एक बार फिर से अच्छे से देख लीजिएगा। और मेन है योजनाएं, ठीक है, प्रधानमंत्री के द्वारा जितनी भी योजनाएं चलाई गई हैं एक बार आप लोग सभी अच्छे से पढ़ लीजिएगा। एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा पूछा जा रहा है। और देख लेते हैं आगे क्या पूछा जा रहा है फिर से। देखिए यहाँ पर पूछा गया है खेल से देख लीजिएगा, स्पोर्ट्स से दो तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। और सबसे ज़्यादा आप साइंस ध्यान दीजिएगा। हो गया आपका केमिस्ट्री, फिजिक्स और आपका बायोलॉजी, जिससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एग्जाम में। तो ये सभी क्वेश्चन आप एक बार देख लीजिएगा। देखिए फिजिक्स से पूछा गया है संवेग की इकाई क्या होती है, और आप लोग पिछले दो साल का करंट अफेयर पढ़ के जाइएगा, पिछले दो साल का करंट अफेयर, ठीक है, जिससे आपका आसानी से पेपर आप कर सकें। और टाइम बहुत ही लिमिटेड है, आपको सौ क्वेश्चन करने हैं साठ मिनट में, तो आप लोग टाइम अच्छे से मैनेज करिएगा। आपको जो भी क्वेश्चन आता है उसको फटाफट आप लोग करिएगा। अगर आप क्वेश्चन नहीं आता उसमें आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो आपका नुकसान होगा, वहाँ पर आप ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ। आगे के दो शिफ्ट बताएंगे आपको अगले वीडियो में। तो take care, best of luck, bye bye.